धन प्राप्ति के सरल उपाय। नमस्कार दोस्तों, आपका हार्दिक स्वागत है हमारे चैनल Gharelu Totke में। इस जानकारी को बताने से पहले दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि अगर आपने हमारे YouTube चैनल Gharelu Totke को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों हम इसी चैनल के माध्यम से वास्तुशास्त्र से संबंधित वो सारी जानकारियां लेकर आएंगे जिसका उपयोग करके आप अपने जीवन में सुख, शांति और समृद्धि पा सकते हैं। अपार धन पाने की चाहत हर मनुष्य में होती है। हर इंसान यही चाहता है कि उसके पास ज़्यादा से ज़्यादा धन एकत्रित हो जाए, जिसके लिए वह निरंतर हर संभव प्रयास करता है। जीवन में धन-द्रव्य का महत्व नकारा नहीं जा सकता। अक्सर सुनने में आता है कि अमुक व्यक्ति बड़ा मेहनती है, लेकिन धन के लिए परेशान रहता है। धन संबंधी परेशानी किसी को भी कभी भी हो सकती है। दोस्तों, सिर्फ कहने से धन नहीं मिलता, उसके लिए शुद्ध आचार और शुद्ध विचार का होना भी जरूरी है। लेकिन अगर धन लक्ष्मी को प्रसन्न किया जाए तो धन द्रव्य की सभी परेशानियां दूर की जा सकती हैं। सच्चे मन से माँ लक्ष्मी की पूजा आराधना करें, साथ ही मेहनत और लगन के साथ अपने कर्तव्यों का पालन करें। माता लक्ष्मी को धन की देवी माना जाता है। यदि एक बार माता लक्ष्मी की कृपा अपने भक्त पर हो जाती है तो उसे भविष्य में कभी भी धन की कमी नहीं होती है। यहाँ पर हम आपको दरिद्रता तथा गरीबी को दूर करने के लिए और धनवान बनने के लिए कुछ उपाय बता रहे हैं। इन उपायों को करके आप आसानी से धनवान बन सकते हैं। माता लक्ष्मी को धन की देवी माना जाता है, जो कि भगवान विष्णु जी की पत्नी है। भगवान विष्णु ही व्यक्ति को सुख, शांति और समृद्धि देने वाले देव हैं। भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करने से लक्ष्मी जी प्रसन्न हो जाती हैं और अपने भक्तों को धनवान बना देती हैं। शालिग्राम की नित्य पूजा अर्चना करें। लक्ष्मी जी के 18 पुत्रों की भी पूजा करने से धन की प्राप्ति होती है। दोस्तों, घर में भगवान विष्णु और लक्ष्मी जी का बड़ा सा फोटो होना चाहिए। विष्णु लक्ष्मी मंदिर में हर शुक्रवार को लाल रंग के फूल अर्पित कर माँ लक्ष्मी जी से धन की कामना के लिए प्रार्थना करें। माँ लक्ष्मी की प्रतिमा के सामने 11 दिनों तक अखंड ज्योत तेल का दीपक प्रज्वलित करें।
ग्यारहवें दिन ग्यारह कन्या को भोजन कराकर उन्हें दक्षिणा में एक सिक्का व मेहंदी दें। शुक्रवार के दिन दक्षिणावर्ती शंख में जल भरकर भगवान विष्णु का अभिषेक करें। इस उपाय को करने से माँ लक्ष्मी जल्दी प्रसन्न हो जाती हैं। दोस्तों, लक्ष्मी जी को लाल रंग बहुत पसंद है, अतः अपने पूजा घर में कलवा डालकर दीप जलाने से लक्ष्मी जी प्रसन्न होती हैं और अपने भक्तों पर धन वर्षा करती हैं। स्फटिक तथा श्री यंत्र को प्राण प्रतिष्ठित कर अपने घर के ईशान कोण में स्थापित करें। रोज लक्ष्मी सूक्त का पाठ करें और धन लक्ष्मी को सफेद रंग की मिठाई या सफेद पदार्थ जैसे चावल से बनी खीर और यथासंभव दूध से बने पकवानों का भोग लगाएं। गृह लक्ष्मी माता या घर की सबसे बड़ी स्त्री को आदर देते हुए सर्वप्रथम उसे ही प्रसाद ग्रहण कराएं, तत्पश्चात स्वयं करें। दोस्तों, ऐसा करने से माँ लक्ष्मी का आगमन होने लगेगा। दोस्तों, अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक करना और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।